Hey everyone, welcome back to my channel Perfection with Nisha. मेरी रेसिपी की सारी टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करके परफेक्ट रेसिपीज घर में बना सकते हैं। सो, बिना देरी किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। कराची बिस्किट बनाने के लिए सबसे पहले आपको बटर लेना है, कोई भी सॉल्टेड बटर ले सकते हैं। अब आज की मेजरमेंट मैं हंड्रेड एम एल के कप से बता रही हूँ, तो चालीस एम एल जहाँ लिखा है उतना भर के लिया है। और ग्राम्स की मेजरमेंट हम वेइंग स्केल में बताएंगे, यानी कि तीस ग्राम मैंने Amul Butter लिया है। शुगर पाउडर ली है वन फोर्थ कप, यानी हंड्रेड एम एल का वन फोर्थ कप, जहाँ पे पच्चीस एम एल लिखा है उतना आपको लेना है शुगर पाउडर। अगर ग्राम्स में देखें तो बीस ग्राम यहाँ पे मैंने शुगर पाउडर लिया है। आप इस कुकीज़ में शुगर वन टीस्पून और ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें टूटी फ्रूटी ऐड होनी है जिससे कि ये एक्स्ट्रा स्वीट हो जाएंगी, इसीलिए इसमें मैंने शुगर पाउडर कम डाला है। अब इन दोनों को आपको या तो विस्कर की हेल्प से मिक्स करना है या बीटर की हेल्प से मिक्स करना है। अगर आपके पास दोनों नहीं है तो आप अपने हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। इसको कम से कम दो मिनट तक आपको अच्छे से फेंटना है जब तक कि इसका कलर लाइट हो जाए, तभी आपकी कुकीज़ परफेक्ट बनेंगी और क्रिस्पी बनेगी। अब यहाँ पे आपको ऐड करना है Pineapple Essence. मैंने one eighth teaspoon pineapple essence add किया है। अब हमें मैदा ऐड करना है। मैदे की जो क्वांटिटी है वो है वन कप। फ्लैट करके आप वन कप ले लीजिए और ग्राम्स में सिक्सटी फाइव ग्राम आपको मैदा ऐड करना है। मैदे को हमेशा आप अच्छे से स्ट्रेन करके डालें। अब हम इसमें ऐड करेंगे custard powder vanilla flavour. Custard powder आपको सिक्स ग्राम ऐड करना है, यानी कि थ्री टीस्पून। जब भी आप टीस्पून से मेजरमेंट कर रहे हैं तो हमेशा फ्लैट करके करें, तभी आपकी मेजरमेंट परफेक्ट होगी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे baking powder one fourth teaspoon और दो पिंच आपको ऐड करनी है बेकिंग सोडा। अगर आप बेकरी के लिए कुकीज़ बना रहे हैं तो इसमें आप दूध में अमोनिया मिक्स करके डाल सकते हैं। वन एट्थ टी स्पून, बिल्कुल दो पिंच अमोनिया डालना है, लेकिन यहाँ मैं अमोनिया नहीं डाली हूँ, इसीलिए अमोनिया की जगह अगर आप घर की कुकीज़ बना रहे हैं तो आप बेकिंग सोडा डालिए। और इसके बाद आपको यहाँ पे डालनी है टूटी फ्रूटी थर्टी ग्राम, यानी कि अगर आप कप में देखें तो one fourth cup tutti frutti को अच्छे से फाइन चॉप करके ऐड करें, नहीं तो आप जब कट करेंगे इन कुकीज़ को तो प्रॉपरली कट नहीं हो पाएगी, इसीलिए फाइन चॉप करके आपको टूटी फ्रूटी ऐड करनी है। अब इसको डो की तरह बनाना है।
जिसके लिए मैंने यहाँ पे थ्री टीस्पून मिल्क ऐड किया है। डो आपको टाइट बनाना है, अगर आप सॉफ्ट डो बनाएंगे तो आपकी कुकीज़ क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो कराची बिस्किट में आपको टाइट डो बनाना है। प्लस जो आप मार्केट में कुकीज़ खाते हैं वो येलोइश कलर की होती है, जिसके लिए हमने कस्टर्ड पाउडर तो यूज़ किया है, साथ में मैंने इसमें वन ड्रॉप जेल कलर डाला है, येलो जेल कलर, जिसको आप कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। आपकी कुकीज़ का कलर थोड़ा सा लाइट आएगा पर वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने सिर्फ एक ही ड्रॉप डाली है जेल कलर येलो, अगर आपके पास नहीं है तो कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अब इसके बाद क्लिंग रैप के ऊपर आपको ये डो रखना है। आप जो भी शेप देना चाहे, चाहे राउंड देना चाहे, चाहे स्क्वायर देना चाहे, वो अच्छे से आपको अपने हाथों की हेल्प से इस डो को शेप देना है। जो आप मार्केट में कराची बिस्किट खाते हैं उनका शेप स्क्वायर होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप दे दिया है। अब आपको इसे फ्रीज में रखना है for thirty to thirty five minutes, जब तक ये अच्छे से हार्ड ना हो जाए। अगर फ्रीज में हार्ड नहीं हो रही है, आप फिंगर लगा के देखें, तो इसको आप फ्रीजर में भी रख सकते हैं लास्ट के पाँच से दस मिनट। अब ये अच्छे से हार्ड हो गई है। अब इसको आपको नाइफ की हेल्प से अच्छे से पीसेस में कट कर देना है। कराची बिस्किट की थिकनेस अप्रॉक्स आपको वन इंच रखनी है, तो शार्प नाइफ लें और शार्प नाइफ की हेल्प से आप एक एक इंच की दूरी पे कुकीज़ को कट करते जाएं। जब आप कट करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इन Biscuits में थोड़े से क्रैक्स आ गए हैं। So no need to worry. अब हम इनको सेट करेंगे। थोड़े बहुत क्रैक्स आना नॉर्मल है क्योंकि हमने इसको फ्रीज में सेट किया है। अब इनको आपको शेप कैसे देना है, आपको एक बेलन लेना है, इसके ऊपर हल्के हाथों से अच्छे से बेलन चला देना है, जिससे कि जो भी क्रैक्स हैं वो सारे सेटल हो जाएंगे। बेक होने के बाद ये सारे क्रैक्स विजिबल होते हैं, इसीलिए आप इनको फ्लैट रखें। अच्छे से बेलन चला दें, फिर हाथ की हेल्प से आप जो साइड्स हैं अच्छे से उनको भी सेट कर दें, प्रॉपर स्क्वायर शेप दे दें। इसके बाद इसको आप बेक कर सकते हैं ओ टी जी में या फिर कढ़ाई में। अगर आपको कढ़ाई में बेक करना है तो इस स्टेज पे आप कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रख दीजिए। अगर आप ओ टी जी में इन Biscuits को बेक करना चाहते हैं तो इस टाइप का आप केक टिन यूज़ करें, जिससे कि कुकीज़ बहुत अच्छे से बेक होंगी। अगर आप डायरेक्टली ब्लैक ट्रे में बेक करेंगे तो कुकीज़ बर्न होने लगेंगी। और कढ़ाई में बेक करने के लिए एक प्लेट के ऊपर आप इस टाइप से सिल्वर फॉइल लगा लें, जिससे कि कुकीज़ इसमें स्टिक ना हो, और उसके ऊपर आप कुकीज़ रख दें और इनको आप कढ़ाई में डालकर मीडियम फ्लेम पर अप्रॉक्स पच्चीस मिनट तक बेक करें। पच्चीस टू तीस मिनट में आपको चेक करना है, कलर देखकर जब साइड से लाइट ब्राउन कलर आ जाए उतना आपको बेक करना है। और ओ टी जी की सेटिंग क्या रहेगी, आपको इसमें मिडिल रैक में बेक करना है।
बोथ कॉइल ऑन रहेगी one sixty degree Celsius for twenty to twenty five minutes. Okay, दोनों कॉइल ऑन रहती है जब भी आप Biscuits बना रहे हैं। ये कुकीज़ थोड़ी थिक हैं, इसीलिए इनको मैंने एक सौ साठ डिग्री सेल्सियस पे तेईस मिनट तक बेक किया है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आ गया है। आपको इतना कलर चाहिए तभी ये कुकीज़ परफेक्ट बनेगी। लास्ट के दो मिनट और बचे हैं, उतना मैं बेक कर लेती हूँ। कलर आप देख लीजिए सिर्फ साइड्स में आएगा। जब आप कुकीज़ स्टार्टिंग में निकालेंगे तो आपको सॉफ्ट लगेगी। आपको दस मिनट इसी ट्रे के ऊपर निकाल के ठंडा कर लेना है, जिसके बाद कुकीज़ दस पंद्रह मिनट बाद हार्ड होती जाएंगी। सेम जब आप कढ़ाई से निकालेंगे आपको सिर्फ और सिर्फ साइड का कलर देख के निकालना है, नीचे का कलर देख के निकालना है। नीचे का कलर हमेशा लाइट ब्राउन होना चाहिए। अगर आपका कलर डार्क ब्राउन हो गया मतलब कुकीज़ बर्न हो गई। आप कभी भी ऐसे चेक नहीं करेंगे कि कुकीज़ अगर क्रिस्पी हो गई तब तक बेक करेंगे तो कुकीज़ पूरी जल जाएंगी। आपको सॉफ्टनेस पे नहीं जाना है, जस्ट आपको साइड का कलर देखना है, पीछे का कलर देखना है कि लाइट ब्राउन आ गया है, उतना बेक करना है। टाइम अगर आप ओ टी जी में कर रहे हैं तो एक सौ साठ पे बीस से बाईस मिनट लगेगा अगर आपका अड़तालीस लीटर का ओ टी जी है। अगर आपका तीस लीटर का ओ टी जी है तो इसको आप एक सौ पचास डिग्री पे बेक करें, सेम बीस से पच्चीस मिनट। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है अंदर से। अगर इसको आपको सॉफ्ट बनाना है तो इसको आप थोड़ा और कम बेक कर सकते हैं। तो ये सारी कुकीज़ को सेम सारी टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करते हुए आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो ये सारी ओ टी जी वाली कुकीज़ थी। तो जो मैंने कढ़ाई में Karachi Biscuits बनाए थे उनको भी मैंने दस मिनट ठंडा कर लिया है। ये भी क्रिस्पी हुए हैं, बहुत अच्छे से बेक हुए हैं। कढ़ाई में बनाने का एक ड्रॉबैक होता है कि इसमें आप एक टाइम में सिर्फ तीन कुकीज़ ही बना सकते हैं, लेकिन यही बिस्किट आप ओ टी जी में बनाएंगे तो एक टाइम में बहुत सारे बना सकते हैं।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please subscribe my channel, like this video, also press bell icon for latest video notifications. Thank you.